बीजेपी ने हमेशा जुमलों के वादे किए हैं, झूठी बातें करते हैं। इतने बड़े नरेंद्र modi देश के प्रधानमंत्री हो गए हैं, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी इस का अंदाजा नहीं है कि जनता के साथ में हम झूठे झूठे बोल के कैसे उनको बहलाया जा रहा है, उनसे वोट हासिल किया जा रहा है। बीजेपी हमेशा वोट बैंक की राजनीति करती है।
तेरा तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। modi तेरा तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
नमस्कार, मैं nidhi ratan, आप देख रहे हैं nationaldastak. इस समय मौजूद है दिल्ली के जंतर मंतर पर महंगाई मुक्त भारत अभियान के खिलाफ कांग्रेस पार्टी प्रदर्शन कर रही है। हम लोगों से खुद बातचीत करेंगे कि महंगाई को लेके मैम आप क्या सोचते हैं, महंगाई जो है अपनी चरम सीमा पर है, उसको लेके आप एक खुद गृहिणी है, उसके साथ किन किन समस्याओं से आप जूझ रही हैं?
देखिए, मौजूदा जो सरकार है, जो ये सूट बूट की सरकार है, जुमलेबाज सरकार है, ये सबको सर्वविदित हो चुका है कि आम लोगों का, खास कर कि महिलाओं की रसोई पे जो बोझ पड़ा है, महिलाओं का जो जीना, एक आम गृहिणी का जो जीना मुहाल हो चुका है। तो हम आज ये अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष नेटा डिसूजा जी के नेतृत्व में, हमारी अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष सोनिया जी के आह्वान पे आज पूरे देश में और यहाँ से महिला कांग्रेस ने शुरुआत की है कि हम महंगाई मुक्त भारत अभियान के तहत आज ये हमारा सांकेतिक प्रदर्शन है, क्योंकि हमारे मौजूदा प्रधानमंत्री को उत्सव मनाने का बड़ा शौक है। कोरोना काल में कभी उन्होंने थाली पिटवाई, कभी उन्होंने करतार बजाते हैं, तो आज हम उनको ये है कि किस तरीके से हम गृहिणियाँ जो घर चलाती हैं गैस सिलेंडर, तो इसकी हम अर्थी निकाल के आज हम ये सांकेतिक ये उनको रोष प्रकट कर रही है। और अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की महिलाओं का जीना जो है अब बेहाल हो चुका है और देश जो है ये महंगाई की जंजीरों में इस तरीके से जगह, हमारा जो देश है वो महंगाई मुक्त होना चाहता है।
लेकिन मैम एक आध मुद्दे वो भूल गए होंगे, लेकिन बड़े बड़े मुद्दे तो काम कर रहे हैं ना बीजेपी। चालीस लाख से ज़्यादा नौकरियां महिलाओं को दी, महिलाएं आधी रात को भी घर से निकल सकती हैं सुरक्षा के मामले में अगर बात करें तो।
देखिए, आप लोग जो दिखाते हैं, जो मीडिया दिखाती है, जनता आप वही देख रही है। यदि आप आंकड़ों की बात करेंगे, ये आ, केंद्र सरकार के आंकड़ा हो चाहे उत्तर प्रदेश की एन सी आर बी के डाटे हो, तो आप देखेंगे कि बेरोजगारी या महिला अपराध जो है किस तरह से बढ़ रहा है। अभी बीते दिनों योगी जी का शपथ ग्रहण समारोह हुआ और आप देखिए कि अब अयोध्या में राजा राम की नगरी में कैसे एक पाँच साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ। तो ये जो है ये दिखाते कुछ और है, लेकिन आप ज़मीन पे सच्चाई देखेंगे। यदि आप एक देखेंगे कि आम आदमी का जीना ये माहौल हमें अपने ही देश में हमें लग रहा है कि हम गुलाम हो चुके हैं। आज हमें जो है इस महंगाई से, हमें इस घुटन से देश की जनता को आज़ादी चाहिए। तो आज ये अखिल भारतीय महिला कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष नेटा डिसूजा जी के नेतृत्व में आज देश भर की महिलाएं प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व कर रही हैं और ये हमारा एक सांकेतिक रोष प्रकट है।
महंगाई पे क्या बोलेंगी मैम?
जी, महंगाई के लिए मैं इसलिए बोलूँगी, आज यदि पुरुष कमाते हैं तो घर तो महिलाओं को ही चलाना पड़ता है।
चलते चलते कहते थोड़ा भीड़ क्राउड भी आ जाएगी।
जी, आज यदि
निकलो उधर, निकलो उधर।
महिलाओं को आज जो भी अगर जितनी भी महंगाइयों का नुकसान और घर चलाना है तो सबसे ज़्यादा पैसे अगर जेब कम हो रही तो आम जनता की हो रही। modi सरकार ने हमेशा झूठे वादे किए, हमेशा जुमलों की बातें की है। उस इंसान को एक ही एक ही चीज़ समझती है कि लोगों को और जनता को कैसे कैसे हम लोग परेशानी में लाएंगे, कैसे महंगाई बढ़ाया। देखिए कि आप देख रहे हो कोरोना काल में कितने लोग मर गए, गंगा में लाश बह गई है, हम लोग ऑक्सीजन के लिए परेशान। अगर इससे भी ज़्यादा और हमारे लिए क्या परेशानी आ सकती है? तेल, petrol, डीजल, गैस, राशन सभी तो महंगे होंगे। पाँच किलो अनाज में घर का खाना चलता है क्या? चार बच, चार परिवार बच्चे हैं, सब कुछ है। तो हमको आज इस महा महंगाई के विरोध में आदरणीय हमारी सोनिया जी, प्रियंका जी, राहुल जी और हमारी ऑल इंडिया अध्यक्ष महिला कांग्रेस की है नेटा डिसूजा के नेतृत्व में ऑल इंडिया, पूरा ऑल इंडिया कांग्रेस का ये आज धरना है। और हम लोग आगे भी ये करेंगे, आंदोलन करेंगे। अगर इसका हमें कुछ जनता को फायदा नहीं हुआ तो हम इसके लिए और आगे जन आंदोलन करेंगे और बहुत बड़ी इसके लिए हम बहुत जनता तक के, घर घर तक के कैसा हम पहुंचाए ये संदेश, इसके लिए आज ये आंदोलन किया गया है। और आदरणीय हमारी नेता डिसूजा के नेतृत्व में काफ़ी पूरे ऑल इंडिया कमेटी के लोग आए हुए हैं,
तमाम राज्यों से महिलाएं आई हैं जी, तमाम राज्यों से महिलाएं आई हैं।
तमाम राज्यों से महिलाएं आई हैं और बहुत बड़ा आंदोलन करने जा रहे हैं और आगे भी हमारा आंदोलन होगा। और आपके मीडिया के माध्यम से मैं मेरा ये संदेश जरूर पहुंचाइएगा जनता तक के कि कांग्रेस ने हमेशा जनता की सेवा किया है, जनता का साथ दिया है और बीजेपी ने हमेशा जुमलों के वादे किए हैं, झूठी बातें करते हैं। इतने बड़े नरेंद्र modi देश के प्रधानमंत्री हो गए हैं, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी इस का अंदाज़ा नहीं है कि जनता के साथ में हम झूठे झूठे बोल के कैसे उनको बहलाया जा रहा है, उनसे वोट हासिल किया जा रहा। बीजेपी हमेशा वोट बैंक की राजनीति करती है, इसलिए। और कांग्रेस ने हमेशा जमीन में रहकर जमीन का साथ दिया है, जमीन वाले हमारे जनता का साथ दिया है। गरीब
जो modi सरकार ने सपने दिखाए उसको एक भी पूरा नहीं किया।
जो सरकार ने सपने दिखाए, सपने एक भी पूरे हो गए? आप बताइए कहाँ पे चालीस करोड़ महिलाओं को ड्यूटी मिली है? जरा वो चालीस करोड़ चालीस हजार महिलाएं लाइए या चालीस करोड़ जो भी आप बोल रहे हो, ये तो बताइए आप मुझे, प्रेजेंट बताइए किसने ड्यूटी किया और किसने किया है। सिवा थाली और दिया ये बजाने के अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। और आ, आगे भी ऐसा चलता रहा तो देश में और बहुत बड़ा आंदोलन होने वाला है।
आप लगातार सड़कों पर इस तरीके से ही प्रदर्शन करेंगे महंगाई के खिलाफ?
हंड्रेड परसेंट लगातार उतरेंगे, लगातार उतरेंगे। अगर महंगाई पे थोड़ा भी रोक नहीं लगाई गई तो लगातार उतरेंगे हम लोग।
nationaldastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो nationaldastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। nationaldastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।